नमा ओम विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी निति नामिने। नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। Sri Radharani की जय। पाँच हजार साल पहले जब भगवान श्री कृष्ण विभिन्न लीलाओं प्रकट करने के लिए अवतरित हुए थे, उसी समय Sri Radharani भी अवतरित हुई थी। Sri Radharani श्री कृष्ण की शाश्वत सहभागिनी है। Sri Radharani की जन्मदिन राधाष्टमी महोत्सव के रूप में जाना जाता है। राधा रानी की जन्म कैसे हुई? बरसाने में भद्रपाद महीने में अष्टमी के दिन राजा वृषभानु यमुना जी की तरफ स्नान करने के लिए आए और उनको एक शुद्ध प्रेम की सुनहरी आभा की अनुभूति हुआ। ये एक कमल के फूल से निकल रही थी, जिसका बीच में एक छोटी सी अति सुंदर बच्ची थी। राजा छोटी सी बच्ची को हाथों में लिए और बच्ची को अपने पास प्रेम से रखकर महल में वापस आए। और रानी कीर्तिदा ये छोटी बच्ची को देखकर बहुत आनंदित हुए, बहुत प्रसन्न हुए, लेकिन वह बहुत चिंतित थी क्योंकि ये बच्ची आंखें नहीं खोल रही थी। उन्हें लगा कि शायद वह बच्ची नेत्रहीन है। ये खबर सुन के सब आसपास के गांवों से ब्रजवासी इस बच्ची को देखने के लिए आए। इस बीच में भगवान श्री कृष्ण की माँ यशोदा ने सुना कि उनकी सबसे प्रिय मित्र कीर्तिदा को एक लड़की हुई, तो वो अपने पति नंद महाराज के साथ, पुत्र श्री कृष्ण के साथ उनके घर पर पहुंची। उस समय वहां पर एक अद्भुत घटना घटी।
भगवान श्री कृष्ण राधा रानी के पालने तक रेंगते हुए पहुंचे और उसे पकड़कर खड़े हो गए और उन्होंने पहली बार राधा रानी को देखा। उस समय Sri Mati Radharani की आंखें कमल की तरफ खुल गई और उन्होंने श्री कृष्ण का दर्शन किया। ऐसे प्रतीत हुआ जैसे राधा रानी श्री कृष्ण की दिव्य मुखारविंद के अलावा इस दुनिया में कुछ भी देखने नहीं चाहती थी। ये सब देखकर वहां उपस्थित लोग बहुत प्रसन्न हुए। Sri Mati Radharani समस्त ब्रह्मांड के जीवों की आध्यात्मिक माँ है और माँ का मनोभाव पवित्रता, निस्वार्थता, दायित्व और प्रेम सबसे पवित्र होता है। इसी वजह से हमारे पावन हरे कृष्ण मंत्र में उनका पवित्र नाम ही दिया गया है। संबोधन का रूप में ये पवित्र नाम इस प्रकार है: हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे का अर्थ है राधे। यह माँ के लिए एक संबोधन है। माँ राधे, कृपया हमें इस नश्वर जीवन के इस दुष्स्वप्न से जगा दीजिए और कृष्ण भक्ति प्रदान करें। इस भौतिक जगत की आध्यात्मिक, आदि भौतिक और आदि दैविक क्लेशों जैसे कोरोना की पैंडेमिक, ये सब ये एक, एक बुरी स्वप्न है। अगर हम Sri Mati Radharani को ये हरे कृष्णा महामंत्र की जप की द्वारा संबोधित करते हैं तो हमारा आत्मबोध और कृष्ण भक्ति जग जाती है और भौतिक जगत से मुक्त होकर हमें अपने शाश्वत घर भगवत धाम वापस जा सकते हैं। पाँच सौ साल पहले राधा और कृष्ण एक शरीर में चैतन्य महाप्रभु के रूप में अवतार लिए। उन्होंने ये प्रचार किया कि Sri Mati Radharani की कृष्णा के प्रति भाव भक्ति ही सबसे उचित भक्ति है। हम सभी उनके आदेशों का पालन करके ही अति शीघ्र श्री कृष्ण भक्ति प्राप्त कर सकते हैं। श्रील प्रभुपाद की कृष्ण चेतना आंदोलन में भक्तगण महामंत्र की द्वारा राधा रानी की नाम स्मरण करते हैं।
इसके अलावा श्रील प्रभुपाद जी ने पूरा दुनिया में Sri Radharani की विग्रह, अर्च विग्रह को प्रतिष्ठा किया है। इसी कारण आज पूरा दुनिया राधा रानी की पूजन होते हैं। इसीलिए राधा परम देवता है, परम देवी है और परम पूजनीय है। इस पवित्र राधाष्टमी में हम सब मिलकर राधा रानी से प्रार्थना करें कि वे अपनी पवित्रता से हमारा चित्त को शुद्ध करें और हमें कृष्ण भक्ति प्रदान करने की कृपा करें। राधा रानी की कृपा से कृष्ण की कृपा आसानी से मिल जाती है। Sri Radharani की जय।